नमस्कार दस्तों मेरे इस यूटूब चैनल में मैं आप सभी लोगों का देल से बंदवा स्वायत करता हूँ दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे इंट्राडेट ट्रेडिंग से सम्मधित कुछ इंपोर्टेंट पॉइंट्स उनको चलिए हम देखते हैं दोस्तों इंट्राडेट ट्रेडिंग क्या होता है आप सभी को मालूम ही होगा जैसे कि हम आज 9 बच के 15 मिनट में ही यह 9 बच के 15 मिनट के बाद से 3 बच के 30 मिनट के अंदर तक कोई भी कारोबार करके उससे एकजिट करते हैं किसी स्टाक को 9 बच के 15 मिनट के बाद हम खरिते हैं और 3 बच के 30 मिनट से पहले हम उससी स्टाक को बेज देते हैं तो वह हम हमारा इंट्राडेटे टीडि कहलाता है आप सभी को मालूम ही होगा आप सभी जानते हैं. इसके बाद दोस्तों इसमें जो profit करने वाले लोग की संख्या है या percentage आप कह सकते हैं उनमें से 90% लोग जो हैं दोस्तों वे क्या है और 10% लोग वे लोग हैं जो इंटरे ट्रेडिंग में पैसा बनाते हैं यां पे लोग करने वालों की संख्या है वह 90% में और वहां पे profit करने वालों की जो संख्या है या गणिए अब इसके बीच यह इन दोनों की बीच में कि जो अंतर है डिफ्रेंट है वह क्या है क्यों है ऐसा परसेंटेज के मामले में कि यहां पर 90 परसेंट लोग है और यहां पर 10 परसेंट लोग है उनली मैं डाटा का फुड़ा सा ज्यादा ही बता दे रहा हूं यहां पर कुछ कम ही आएंगे आप अग्च्वल डाटा अगर निकालेंगे तो यहां पर देखिए इन दोनों के बीच का जो अंतर है इन दोनों के बीच में जो डिफ्रेंट है वह बहुत बड़ा है अलग-अलग पॉइंट के उपर है बहुत सारे पॉइंट्स है उन सभी पॉइंट्स को मैं प्रोपर एक एक करके डिसकस करने का प्रय पहला जो पॉइंट आता है वह है यह major चीज है सबसे पहला चीज है अगर आप के पास नहीं है आप भी इस स्रेडी में है लोस क्यूं कर रहे हैं या क्यूं हो रहा है आपको समझ में नहीं आ रहा है तो ऐसा है तो इस चीज को follow किजिए इस इधर से उठके उदर चले जाएं उस उधर वाले स्रेडिंग में जहां पर 10% लोगों के पास जो मेजर चीज है वो अब होता है वो अब ही आपके पास होना चाहिए तब आप इसमें आपाएंगे इनके पास क्या नहीं है no any trading plan समझ में आचुका होगा आपको no trading plan जो लोज कर रहे हैं उनके पास कोई भी ट्रेडिंग प्लान नहीं है और यहां पर जो प्रूफिट कर रहे हैं उनके पास प्रोपर ट्रेडिंग प्लान है अब मैं थोड़ा से टेवल में आ जाते हैं कि ट्रेडिंग प्लान एक्चुल में होता क्या है और इनके पास क्यों नहीं है इसके अंदर ट्रेडिंग प्लान के अंदर बहुत सारा टॉपिक आएगा अलग-अलग पॉइंट आएंगे उन सभी पॉइंट को हम बाद में डिसकस करेंगे अभी देख लेते हैं ट्रेडिंग प्लान एक्चुल में इनके पास मिजर से उनको मैं बदा देता हूँ पहला जो पॉइंट है ट्रेडिंग प्लान के अंदर वो है money management का इनके पास proper money management है जिनके पास profit वाले जो लोग है वे इनके पास proper trading plan है इसके बाद trading plan के अंदर money management हो गया money management है इसके बाद trading psychology जो होता है उस point को ये लोग जानते है psychology के अंदर आपका greed, fear emotions, hope ये सारे चीजों को हम aid कर सकते हैं इसके नीचे आप आजाएंगे तो यहाँ पर ये लोग के पास risk reward ratio को maintain रखने का proper planning है ये सब जो major चीजे हैं, points हैं वे सब चीजे इनके पास proper है और ये लोग follow कर रहे हैं जाने या जाने में follow हो रहा है तब ये लोग profit वाले part में हैं और जो लोग वाले part में हैं इनके पास जीजे हैं money management हो गया trading psychology हो गया emotions हो गये इसके बाद risk reward ratio इस सब भी चीजें इनके पास नहीं है भी जानते भी हैं लेकिन ये proper follow नहीं कर पा रहे हैं इस कारण से no trading plan या 90% वाले जो लोग के स्रेड़ी में हैं उनमें आ रहे हैं और इनके पास है अग proper जाने अन जाने में follow हो रहा है तो इस कारण से ये proper profit में है तो अब आप अपने आपको analyze किजे क्या आपके पास trading plan तो है लेकिन क्या इसको आप execute कर पा रहे हैं अगर नहीं कर पा रहे हैं तो कोशिस किजे proper एक build up किजे अपने लिए एक trading plan proper और उसको follow किजे जब आप trading plan को proper follow करने लगेंगे तो पहुंँ अच्छा आपका result हो जाएगा आपका trade हो जाएगा और आप proper trading में पैसा बनाने लगेंगे तो आगे हम discuss करेंगे इन सभी के points के अंदर पहुंँ सारा चीज है एक एक करके में discuss करते जाएंगे हम और समझते जाएंगे उस point को तो आज के लिए आप इतना ही आप proper ध्यान दिजे trading plan के उपर बनाईए अपने लिए एक नया trading plan एक नया दिन का सुर्वात कीजिए एक नया तरीके से एक नया सीरे से और इंटर कीजिए market के अंदर तब proper market से जो 10% लोग वाले हैं उनमें आप भी आ जाएंगे मैं यहाँ पर प्रोपर ट्रेडिंग प्लान आप सभी को provide कराऊंगा जिसके मदद से आप कुछ extract कर पाएंगे extraordinary बन पाएंगे और जो लोग है loss करने वाले स्रेडिंग में आ रहे हैं आप तो उधर से transfer हो जाएंगे जहाँ पर profit वाले स्रेडिंग में जो लोग हैं उनके साथ तो इस वीडियो में दोस्तों इतना है वीडियो आपको कैसा लगा एक बार comment करके जरूर बता दीजेगा चैनल पर पहली बार आ रहे होंगे सब्सक्राइब कर लीजेगा और बेल आगन कौन करना बिलकुल मत भूलिएगा